हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का physics chapter ten light reflection and refraction का आज भी आज हम लोग Numerical देखेंगे। तो चलिए देखते हैं हम लोग आ, हम लोग का क्वेश्चन क्या कह रहा है। फर्स्ट में, a concave lens of a focal length 15 centimetre forms an image 10 centimetre from the lens. How far is the object place from the lens? Draw the ray diagram. अब यहाँ पे समझिए हम लोग का क्या है, concave lens है। अब क्या कर रहा है, focal length, focal length कितना दिया, 15 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए हम लोग का focal length क्या में क्या में होता है, concave lens के केस में क्या में होता है, हम लोग का माइनस में होता है, मैंने आपको बताया था। देखिए हम लोग का concave lens में, concave lens में फोकस क्या होता है, माइनस होता है। तो हम लोग का यहाँ पे लिखेंगे एफ बराबर हम लोग का क्या हो जाएगा, एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा हम लोग का focal length बराबर कितना हो जाएगा, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब देखिए फिर क्या कर रहा है, लेंस से लेंस से इमेज कितने, इमेज की दूरी कितनी है यहाँ पे दिखा रहा है टेन सेंटीमीटर बोल रहा है। तो इमेज देखिए भी, भी क्या होता है concave lens में, ये भी माइनस होता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, भी बराबर माइनस टेन सेंटीमीटर। अब ऑब्जेक्ट हम लोग को फाइंड करना है कि ऑब्जेक्ट कितने दूर पे है लेंस से, तो ऑब्जेक्ट फाइंड करना है और क्या और क्या बनाना है हम लोग को, ray diagram बनाना है। तो हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, देखिए यू हम लोग फॉर्मूला जानते हैं क्या होता है हम लोग का फॉर्मूला, लेंस का formula one by F equal to one by V minus one by U. तो वन बाय एफ, एफ के प्लेस में कितना हो जाएगा minus fifteen equal to V कितना हो जाएगा माइनस टेन है, माइनस वन कहते माइनस सॉरी वन बाई यू. अब इसको इक्वल टू को इधर भेज देंगे, देखिए क्या है माइनस में है, इक्वल टू इधर आएगा तो प्लस में। अब देखिए यहाँ पे क्या है, माइनस को ऊपर भेज देते हैं माइनस वन बाय टेन, ये क्या है माइनस में इक्वल टू उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, ठीक है, प्लस वन बाय फिफ्टीन। अब इसका क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, क्या करेंगे एलसीएम ले लेंगे, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और टू वन ज़ा टू, थ्री ऐसी थ्री वन ज़ा three, five into two into three कितना आ जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, टेन थ्री ज़ा थर्टी। देखिए यहाँ पे मैं फिर से समझा दे रहा हूँ क्या कि हम लोग ने यहाँ पे एलसीएम लिया। और इससे पहले देखिए यू क्या, ये ये किस में माइनस में, इक्वल टू किधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, और ये क्या है माइनस में, इक्वल टू किधर जाएगा तो प्लस में, वन बाई यू. एलसीएम कितना आ गया हम लोग का थर्टी, टेन से डिवाइड करेंगे थर्टी को तो थ्री टाइम्स में थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो माइनस थ्री प्लस, ठीक है, फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे थर्टी को तो टू टाइम्स में टू को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो टू वन जा टू। अब one by U equal to क्या आ जाएगा माइनस प्लस माइनस क्या आ जाएगा one by thirty, minus plus minus करते हैं तो माइनस करेंगे वन आ जाएगा, थ्री बड़ा है थ्री के पहले माइनस है इसीलिए माइनस साइन। अब इसको क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, थर्टी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस यू. अब इसको क्या करेंगे हम लोग माइनस यू को इक्वल टू इधर भेज देते हैं, तो क्या हो जाएगा, u equal to minus thirty. या तो आप क्या करें, आप इसको क्या कर सकते हैं, देखिए माइनस से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ये भी आप कर सकते हैं। देखिए जैसे कि इतना आ गया ना, आप क्या करिए थर्टी इधर क्या है equal to minus u, minus से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इधर क्या आ जाएगा थर्टी माइनस थर्टी, इधर क्या आ जाएगा, ये हम लोग का यू आ जाएगा, क्योंकि माइनस, चलिए मैं एक लाइन बढ़ा देता हूँ, माइनस से मल्टीप्लाई किए माइनस और ब्रैकेट में क्या है minus thirty, minus into minus plus हो जाएगा। कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग देखेंगे यू हम लोग आ गया माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अब इसका हम लोग को क्या बनाना है, ray diagram. चलिए देखते कैसे बनेगा। हम लोग का क्या है इसमें concave lens है, ठीक है। तो concave lens हम लोग बना लेते हैं। सबसे पहले concave lens बना देते हैं हम लोग। ये हम लोग का concave lens हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस भी हम लोग ड्रॉ कर देते हैं। प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर दिया। हम लोग का यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्टिकल सेंटर ओ, ठीक है। यहाँ पे हम लोग यहाँ से यहाँ एफ वन, यहाँ यहाँ से यहाँ ऑप्टिकल से ऑप्टिकल सेंटर से यहाँ एफ टू हो जाएगा, और यहाँ पे हम लोग इधर लिख देंगे क्या हो जाएगा सी वन और यहाँ से सी टू। इसको हम लोग टू टू एफ वन भी लिखते हैं और इसको टू एफ टू भी लिखते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो सी वन है वो किसका डबल है, एफ वन का डबल है, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग का यहाँ से देखिए focal length कितना बोल रहा था हम लोग का, कितना सेंटीमीटर है focal length, फिफ्टीन है, माइनस फिफ्टीन है, तो हम लोग किधर होगा, इधर होगा। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना डिस्टेंस है, फिफ्टीन डिस्टेंस ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है, फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब देखिए हम लोग का ऑब्जेक्ट क्या है बोल रहा है, ये माइनस है ना, माइनस फिफ्टीन है। ऑब्जेक्ट क्या कह रहा है, माइनस थर्टी है, ऑब्जेक्ट माइनस थर्टी। अब यहाँ पे देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हम लोग का फिफ्टीन है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना हो जाएगा हम लोग का, थर्टी होगा। क्यों? क्योंकि जो एफ वन है यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस एफ, जो हम लोग का एफ वन है उस वो क्या होता है, ये ये किसका डबल होता है, सी वन किसका डबल होता है, एफ वन का डबल होता है, टू टाइम्स होता है एफ वन का, टू टाइम्स होता है कौन, सी वन, ठीक है। इसीलिए हम लोग इसको टू एफ वन भी लिखते हैं और इसको टू एफ टू भी लिखते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया। अब चलिए तो ये कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ से यहाँ 15 है तो यहाँ से यहाँ भी 15 होगा, यहाँ से यहाँ 15 है तो यहाँ से यहाँ भी 15 होगा, तो 15 और 15 पूरा कितना हो जाएगा, पूरा 30 हो जाएगा। तो यू हम लोग का कहाँ से, हम लोग का यू कहाँ हो जाएगा, ये 30 सेंटीमीटर। तो ये ऑब्जेक्ट हम लोग कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे सी पर हो जाएगा ऑब्जेक्ट। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग का जो रे है ये क्या करेगा, इधर जाएगा, लेंस में गया, टकराने के बाद क्या, Refraction होने के बाद क्या हो जाएगा, ये फैल जाएगा, डाइवर्ज हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, इधर इधर तो फैल गया, अब हम लोग इसको क्या करेंगे, डॉटेड लाइन से हम लोग इसको क्या करेंगे, इधर मिला देते, इधर कर देते। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग और एक लाइन यहाँ से ड्रॉ करेंगे, और एक रे यहाँ से जो ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे हम लोग का क्या हो रहा है, कट हो रहा है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे हम लोग का क्या बनेगा, इमेज बनेगा, ठीक है। यहीं पे हम लोग का क्या बनेगा, इमेज बनेगा, इमेज हम लोग का यहीं बनेगा, ठीक है। इमेज हम लोग का यहीं बनेगा। और यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो, देखिए यहाँ से यहाँ focal length कितना, यहाँ से यहाँ 15 था, तो हम लोग का इमेज यहाँ बन रहा है। कितना इमेज का डिस्टेंस भी कितना है हम लोग का, माइनस टेन। तो देखिए यहाँ से यहाँ कितना होगा, यहाँ से यहाँ 15 है तो यहाँ से यहाँ कितना होगा, टेन, टेन सेंटीमीटर माइनस में हम लोग का। तो हम लोग का ये डायग्राम बन गया। अब चलिए स्टूडेंट हम लोग कुछ और क्वेश्चन भी देखते हैं। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम लोग का क्वेश्चन क्या कर रहा है, an object is placed at a distance of 10 centimetre from the convex mirror of focal length 15 centimetre, find the position and nature of the image. चलिए देखते हैं हम लोग, हम लोग क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक ऑब्ज-, एक Convex Mirror है, ठीक है, Convex Mirror है, और जो ऑब्जेक्ट है Convex Mirror से वो कितने, कितने डिस्टेंस की दू-, दूरी पे है, 10 सेंटीमीटर, और focal length हम लोग कितना दिया है, 15 सेंटीमीटर। हम लोग को, अ, इमेज का पोजीशन फाइंड करना है और नेचर फाइंड करना है। तो चलिए देखते हैं। तो हम लोग का सबसे पहले यू, यू क्या हो जाएगा, यू देखिए यहाँ पे यू हम लोग का है, ठीक है, Convex Mirror में क्या होगा हम लोग का, you plus में कि माइनस में, चलिए मैंने आपको बताया था, चलिए मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। देखिए Convex Mirror में हम लोग का यू क्या होता है, माइनस होता है और focal length प्लस होता है। तो यू क्या हो जाएगा हम लोग का, माइनस टेन हो जाएगा, minus ten centimetre. Focal length हम लोग का कितना हो जाएगा, 15, ये किसमें होगा, प्लस में, 15 सेंटीमीटर। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं, हम लोग को क्या फाइंड करना है। देखिए इमेज का डिस्टेंस फाइंड करना है, इमेज कहाँ पे, इमेज का पोजीशन फाइंड करना है, भी फाइंड करना है और एम फाइंड करना है, नेचर फाइंड करना है, कैसे क्या है, ठीक है। नेचर चलिए दिखा देता हूँ मैं। अगर हम लोग का एम पॉजिटिव आता है तो वर्चुअल और इरेक्ट होगा, अगर नेगेटिव आता है एम हम लोग का तो रियल एंड इन्वर्टेड होगा हम लोग का नेचर। अब चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। चलिए इनसे हम लोग क्या करेंगे, भी का वैल्यू निकालेंगे। क्या होता है हम लोग का mirror formula, one by F equal to one by V plus one by U. One by F, F कितना दिया है fifteen equal to one by V, V find करना plus one by U, U कितना दिया माइनस टेन। अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, one by fifteen equal to क्या हो जाएगा one by V minus into plus minus one by ten. अब क्या हो जाएगा वन बाय फिफ्टीन, देखिए minus one by ten equal to इधर आ जाएगा तो plus one by ten equal to one by V. अब चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, कितना आ जाएगा, एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे चलिए मैं दिखा देता हूँ, एलसीएम लेंगे फिफ्टीन और टेन का एलसीएम लेंगे कितना आएगा, फाइव थ्री जा फाइव टू जा थ्री वन जा टू वन जा, कितना आएगा five into three into two कितना आ जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, एलसीएम कितना आ गया थर्टी आ गया। वन बाय we बराबर कितना, एलसीएम कितना हो जाएगा थर्टी। अब फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे थर्टी को तो टू टाइम्स में टू को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो कितना आ जाएगा टू, प्लस टेन से डिवाइड करेंगे हम लोग थर्टी को तो थ्री टाइम्स से कैंसिल होगा, थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो कितना आएगा थ्री। अब चलिए one by V equal to क्या आ जाएगा फाइव बाय थर्टी, कैंसिल हो जाएगा फाइव वन जा फाइव और ये फाइव सिक्स जा thirty, one by V equal to one by six. Cross multiply करेंगे तो क्या आ जाएगा भी बराबर कितना आ जाएगा सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। ये हम लोग किसमें आ गया प्लस में, ठीक है, ये आ गया। अब हम लोग इससे क्या निकालेंगे, देखिए एम निकाल लेंगे। एम का फॉर्मूला क्या होता है माइनस वी मैग्निफिकेशन ना, माइनस वी बाय यू. अब देखिए माइनस वी, भी कितना दिया सिक्स, यू, यू कितना दिया हम लोग का, यू कितना दिया हम लोग का minus ten, minus ten cancel हो जाएगा, माइनस माइनस ये भी कैंसिल हो जाएगा, थ्री कितना हो जाएगा आ, टू थ्री जा टू थ्री जा सिक्स और ये टू फाइव जा टेन, कितना हो जाएगा थ्री बाय फाइव आ जाएगा। किसमें है पॉजिटिव आया, तो हम लोग का इसका नेचर कैसा होगा, ये हम लोग का वर्चुअल होगा और एंड इरेक्ट होगा, ठीक है। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.